सरकार चाहे कितने भी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभिहान चलाए लेकिन बेटियों पर अत्याचार दहेज पितारना आदी मामले थमने का नाम नहीं ले रहे हैं एक ऐसा ही मामला उत्तर परदेश के मुरादाबाद के थाना मुंडा पांडे छेतर के अक्का भोजपुर गाओं का है जहां दहेज लोभियों ने दहेज की मांग के चलते एक विवाहित महिला की पीट पीट कर बेहरहमी से हत्या कर दी और घर से फरार हो गए हमने साधी करी थी अब से तीन साल पहले हैं बहाज उसे जो इसके आद पड़ी लिखी बात हुए थी यह लोग फून काट काट दे रहे थी अब सुबह जो अच्छे बच बच्च के बीस-बाइस मिनिट पर उन्हें फून करा मेरे खुरूब इनके भाई ने जो इतका नाम गबर है कि तुमारी भेंद खतम हो गई तो मैंने मुझे मुझे मालूम ना मैं कोई डॉक्टर थो रही हूं तो मैंने किसी डॉक्टर को ना दिखाई पता तो चलना चाहिए मैंनी घर में एक दम सा चानिंग में तो खतम नहोगा आदि कि वह दोड़ा परा कि तुस्ता जो हो जा कर लिए मटर ही कर दिया हमने उसको जा तुस्ता हमारा मटर रवादी जा अब जो आपने यहां पर आकर देखा तो क्या बाया आप तो सबी लोग ख़ड़े हैं मैं तो अभी आप आई हूं मुझे सीधा सीधा मटर लग रहा है इस लड़की मैं अभी सोकत साथ ठाना टांडा जिला रामपुर ने अपनी बैटी तस्लीम जहां की साधी तीन साल पहले मुंडा पांडे अक्का गाउन वासी आबिद के साथ की थी साधी में घर का सारा समान भी दिया था लेकिन सस्राल वाले आए दिन मिर तक तस्लीम को दहच के लिए मारपीट क्या करते थे दहच के लिए मारपीट की रिपोर्ट एक बार थाने में भी दर्ज की गई थी लेकिन घरवालों ने समझा बुझा कर राजी नामा करा दिया था इसके बाद सस्राल वाले फिर उसके साथ मार पीट करने लगे इस बार तसलीम को इतना मारा की उसकी जान चली गई तसलीम का एक डेड़ साल का बेटा कादिर भी है बहराल पुलिस ने चार लोगों के खिलाब हत्या का मामला दर्जकर आगे की करवाई सुरू कर दी है सिटी नूज दिली समवादाता उत्तर परदेश मुरादाबाद से सहाधत अली की रिपोर्ट